Click on subscribe button, press on bell icon.
Hello friends, दोस्तों आज वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से plesk को आरडीपी के अंदर इंस्टॉल कर सकते हो या फिर आप अपने सिस्टम में भी इंस्टॉल कर सकते हो और किस तरीके से आप domain को सेटअप कर सकते हो plesk में और आप किस तरीके से उसमें अपनी website भी चला सकते हो। तो फ्रेंड्स ये तीनों चीज़ें आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। फ्रेंड्स मैं डेटाबेस मेरा दूसरा यूज़ करूँगा क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी एक डेटाबेस है जहाँ पे मेरा डेटा सेव है। तो फ्रेंड्स चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले मैं यहाँ पे आरडीपी को यूज़ कर रहा हूँ plesk को इंस्टॉल करने के लिए। तो मैं यहाँ पे आरडीपी के अंदर क्रोम में सर्च करूँगा डाउनलोड plesk। यहाँ पे फ्रेंड्स एक plesk का इंस्टॉल का आ जाएगा। फ्रेंड्स plesk की ऑफिशियल website आएगी, यहाँ पे एक plesk का इंस्टॉलर आएगा, तो आपको इसे डाउनलोड कर लेना है। तो मैं यहाँ पे plesk के इंस्टॉलर को डाउनलोड कर लेता हूँ। फ्रेंड्स ये हमारे सामने एक एक से सेटअप डाउनलोड हो जाएगा। आपको अब इसके ऊपर क्लिक करना है और फ्रेंड्स इसके थ्रू अब आपको plesk को इंस्टॉल करना है। फ्रेंड्स ये ओपन होगा कुछ इस तरीके से, कमांड लाइन ओपन होगी उसके साथ एक ब्राउजर। फ्रेंड्स ब्राउजर का यहाँ से आप लिंक कॉपी कर लीजिए, कमांड लाइन को आपको बंद नहीं करना है। और फ्रेंड्स अब हम गूगल क्रोम को यूज़ करते हैं। वैसे तो फ्रेंड्स बाय डिफ़ॉल्ट इसके अंदर ये इंटरनेट एक्सप्लोरर सेव है, बट फ्रेंड्स इसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। तो फ्रेंड्स हम यहाँ पे गूगल क्रोम को यूज़ करने वाले हैं और फ्रेंड्स इसके अंदर आपको कमांड लाइन को बंद नहीं करना है, वो आपकी कंटिन्यू बैकग्राउंड के अंदर चलते रहेगी। फ्रेंड्स आपको यहाँ पे अपने सिस्टम का पासवर्ड डालना है। मेरे सिस्टम का यूज़र नेम एडमिनिस्ट्रेटर और पासवर्ड मैंने यहाँ पे टाइप कर दिए। अब हम लॉगिन के ऊपर क्लिक करेंगे और इसके पासवर्ड को हम यहाँ पे सेव कर लेते हैं। फ्रेंड्स पासवर्ड सेव करने के बाद यहाँ पे एक आ जाएगा इंस्टॉल और अपग्रेड प्रोडक्ट, तो हम यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे plesk आ जाएगा, तो हम यहाँ पे plesk के ऊपर टिक करते हैं। और फ्रेंड्स यहाँ पे पूछेगा हमसे इंस्टॉल वर्जन, तो मैं इंस्टॉल वर्जन आपके सामने एक ही शो होएगा, तो इसे ही बाय डिफॉल्ट चल, चलने देते हैं। अब हम यहाँ पे कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे एक नेक्स्ट स्क्रीन ओपन होगी, यहाँ पे आप देख सकते हो। कुछ हमें यहाँ पे वेट करना है कुछ सेकंड का, क्योंकि यहाँ पे ऑटोमेटिकली इंस्टॉलिंग का पेज हमारे सामने आ जाएगा। तो ये फ्रेंड्स इंस्टॉलिंग का पेज आ चुका है। अब यहाँ पे सबसे पहले इंस्टॉल का वर्जन आ जाएगा, कौन सा वर्जन इंस्टॉल हो रहा है, उसके बाद आ जाएगा इंस्टॉलेशन टाइप। तो हम यहाँ पे रिकमेंडेड रहने देते हैं। यहाँ पे तीन तरह के टाइप होते हैं, फुल कस्टम, बट हम यहाँ पे रिकमेंडेड चलने देते हैं क्योंकि यही चलता है। अब फ्रेंड्स उसके बाद प्रीव्यू कंपोनेंट, तो इसे हमें सिलेक्ट करना जरूरी है। अब हम इसको सिलेक्ट करने के बाद कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। तो फ्रेंड्स क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो जो भी हमें कंपोनेंट इंस्टॉल करने हैं हमारे plesk के साथ, वो सारे यहाँ पे आ जाएंगे। फ्रेंड्स जो बाय डिफॉल्ट इंस्टॉल होंगे वो पहले से यहाँ पे ऑन आएंगे और उनके आगे ब्रैकेट में इंस्टॉल लिखा हुआ आएगा ग्रीन कलर में, बट जिसको हमें अलग से इंस्टॉल करना है उसको हमें यहाँ पे इंस्टॉल ऑन करना होगा इंस्टॉलेशन के लिए। जैसे मुझे यहाँ पे एम एस एस क्यू एल दो उन्नीस यूज़ करना है, तो मैं यहाँ पे एम एस एस क्यू एल 2019 को इंस्टॉल के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। अब फ्रेंड्स ये सारे जो कंपोनेंट है वो हमारे plesk के साथ इंस्टॉल होने वाले हैं, क्योंकि फ्रेंड्स मैं plesk के साथ यहाँ पे आपको website भी चला के दिखाऊंगा, तो इसलिए मुझे यहाँ पे एम एस एस क्यू एल काम आएगा। अब फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे सामने पाथ आ जाएगा, जहाँ पे भी आप सेव करना चाहते हो अपने plesk को, तो हम यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट चलने देते हैं। सिस्टम के जो पासवर्ड थे हमारे जो मैंने सेव करे थे वो यहाँ पे डाल के कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देंगे। अब फ्रेंड्स ये हमारे सामने plesk की इंस्टॉलिंग स्टार्ट हो गई है। फ्रेंड्स ये डिपेंड करता है आपके कंपोनेंट के ऊपर, अगर आपने खूब सारे कंपोनेंट्स यूज़ करें तो इसको इंस्टॉल होने में एक से सवा घंटा भी लग सकता है। बट फ्रेंड्स मेरे केस के अंदर इसको ओनली तीस मिनट लगे, क्योंकि मैंने ज़्यादा चीज़ें यूज़ नहीं करी, ओनली मैंने एक एक्स्ट्रा यूज़ करा एम एस एस क्यू एल 2019। तो ये फ्रेंड्स मेरे यहाँ पे सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया। ये आप देख सकते हो नीचे ग्रीन कलर का एक नोटिफिकेशन आ गया। अब मैं यहाँ पे ओके के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट स्क्रीन हमारे सामने आएगी। फ्रेंड्स अगर आप कोई कंपोनेंट आपका मिस हो जाता है, आप सोचते हो यार ये चीज़ तो रह गई, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे एक ऐड कंपोनेंट का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पे आप क्लिक करिए ऐड रिमूव के ऊपर, और यहाँ से आपका जो भी मिस रह गया उसको आप इंस्टॉल कर लीजिए, या फिर आपको किसी को अनइंस्टॉल करना है तो आप यहाँ से अनइंस्टॉल भी कर सकते हो। अब फ्रेंड्स यहाँ पे एक ऑप्शन आता है ऊपर update source and installation setting. Friends ये हमारे पाथ को दिखाता है जहाँ पे हमारा plesk इंस्टॉल है, तो इसको आप चेंज मत करिए। तो फ्रेंड्स ये हमारा यहाँ पे सक्सेसफुली plesk इंस्टॉल हो गया। और फ्रेंड्स ये आप देख सकते हो बैकग्राउंड में जो हमारी कमांड लाइन ओपन थी वहाँ पे सारी यहाँ पे ऑटोमेटिकली कमांडें वगैरह सब चलिए हमारे इंस्टॉलेशन के थ्रू। अब फ्रेंड्स हम यहाँ पे इंस्टॉलेशन को बंद कर देंगे क्योंकि हमारा सक्सेसफुल इंस्टॉल हो गया और हमारे कमांड लाइन में भी मैसेज आ चुका है सक्सेसफुल इंस्टॉल का, तो हम इसे बंद कर देते हैं। अब फ्रेंड्स आपके सामने plesk का एक शॉर्टकट बन जाएगा, तो इसे हम यहाँ पे ओपन करते हैं। ये हमारा बाय डिफ़ॉल्ट इंटरनेट एक्सप्लोरर में ओपन होगा, तो मैं इसे गूगल क्रोम में ओपन कर लेता हूँ इसके लिंक को कॉपी करके। अब यह सिक्योरिटी की एरर है फ्रेंड्स, कुछ भी नहीं है, only for H T T P S की एरर है। तो मैं यहाँ पे फ्रेंड्स सबसे पहले मैं यहाँ पे मेरे बाय डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र है उसको क्रोम सिलेक्ट कर लेता हूँ कि मैं बाय डिफ़ॉल्ट क्रोम को यूज़ करूँगा। अब फ्रेंड्स ये हमारे यहाँ पे plesk जो है वो लॉगिन स्क्रीन आ गई है plesk की। अब आपको यहाँ पे आपके सिस्टम का जो पासवर्ड है वो पासवर्ड डालना है और जो आपके सिस्टम का यूज़र नेम है वो यूज़र नेम डालना है जो हमने plesk के इंस्टॉलेशन के टाइम डाला था, वो ही आपको यहाँ पे डालना है। अब फ्रेंड्स ये चीज़ें एंटर करने के बाद लॉगिन हम सक्सेसफुली हो गए। अब आपके यहाँ पे नेम आ जाएगा, बाय डिफ़ॉल्ट पहले से आ जाएगा, और जो ईमेल है ईमेल डाल दीजिए। पासवर्ड है फ्रेंड्स आप जनरेट मैं आपको बोलता हूँ मत करिए, क्योंकि इन सब चीज़ों के पासवर्ड आप अगर खुद ही डालेंगे तो वो ही ज़्यादा बेटर होगा। तो मैं यहाँ पे पासवर्ड डाल देता हूँ। पासवर्ड मेरे यहाँ पे स्ट्रॉन्ग आ गए हैं। अब फ्रेंड्स नीचे ये हमसे पूछता है लाइसेंस। तो फ्रेंड्स लाइसेंस की मैं आपको बात बता दूं, अगर आप पेड वर्जन यूज़ कर रहे हो plesk का तो आप यहाँ पे लाइसेंस की डाल दीजिए। मैं फ्री वर्जन यूज़ कर रहा हूँ, ट्रायल वर्जन, तो मैं यहाँ पे ट्रायल के ऊपर क्लिक करके I confirm पर क्लिक करके एंटर प्लेस कर देता हूँ। अब फ्रेंड्स आपको यहाँ पे कुछ मिनट्स वेट करना है। अब वेट करने के बाद यहाँ पे हमारे सामने plesk की स्क्रीन आ जाएगी। फ्रेंड्स जब आप किसी से भी plesk की hosting खरीदते हो, विंडो hosting आप लेते हो, तो आपके सामने plesk कुछ इस तरीके का यहाँ पे ओपन हो जाता है। फ्रेंड्स उसके अंदर आपके पास कंट्रोल नहीं रहते, बट फ्रेंड्स यहाँ पे आपके सामने हर तरह का कंट्रोल रहता है। अब फ्रेंड्स मैं आपको बताता हूँ domain किस तरीके से आपको ऐड करना है और फ्रेंड्स डीएनएस सेटिंग भी मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो फ्रेंड्स ये मैंने यहाँ पे जो मेरे को domain ऐड करना है, मैं फ्रेंड्स ओनली वीडियो के लिए यहाँ पे गुरुजी फैशन मेरा खुद का domain है तो मैं इस domain को यूज़ कर रहा हूँ। अब नीचे जो पासवर्ड है और यूज़र नेम और पासवर्ड है वो हम यहाँ पे डाल देंगे। फ्रेंड्स आपको ये यूनिक डालना है पासवर्ड। फ्रेंड्स जनरेट मैं बोलता हूँ मत करिए, क्योंकि आप अपने खुद के पासवर्ड डालोगे तो वो ही ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि पासवर्ड जनरेट करे हुए याद रहने में बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है और उनको कहीं ना कहीं सेव करना पड़ता है हमें। तो मैं यहाँ पे मेरे पासवर्ड डाल देता हूँ। पासवर्ड डालने के बाद उसके बाद आता है एक एसएसएल का सर्टिफिकेट और एक आता है अनेबल गिट सपोर्ट। तो फ्रेंड्स सबसे पहले अगर आपको एच टी टी पी एस लगाना है, आपको इंक्रिप्शन लगाना है तो आप ऊपर क्लिक कर दीजिए सिक्योर विथ, और अगर आपको इनेबल गिट सपोर्ट को भी चाहिए तो आप यहाँ पे इसको भी कर सकते हो टिक। अब फ्रेंड्स यहाँ पे यूज़र नेम मेरा थोड़ा सा गलत आ गया तो मैं यहाँ पे यूज़र नेम चेंज करके अगेन मैं यहाँ पे डन के ऊपर क्लिक करता हूँ। तो फ्रेंड्स ये आप देख सकते हो मेरा यहाँ पे सक्सेसफुली domain भी ऐड हो चुका है, domain का स्टेटस आ रहा है यहाँ पे एक्टिव का। अब फ्रेंड्स मैंने namecheap से मेरा domain ले रखा है। अब मैं वहाँ पे जाके डीएनएस सेटिंग को चेंज करता हूँ। फ्रेंड्स ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान से आप देख लीजिए थोड़ा सा, क्योंकि आपकी जो domain है वो सेटअप करने में यही चीज़ काम आएगी। फ्रेंड्स आप खूब सारे आर्टिकल्स वीडियो वगैरह देखोगे, वो बोलते हैं iis में ये करो, iis में वो करो, बट फ्रेंड्स जो नया plesk है उसके अंदर iis में कुछ भी चेंजिंग करने का कुछ भी रोल नहीं है। बस आपको जहाँ से भी आपने domain लिया है वहाँ पे आप अपना यहाँ पे डीएनएस सेटिंग सेट कर दीजिए। डीएनएस के लिए सबसे पहले हम हमारे आरडीपी का पासवर्ड उठा लेते हैं। हमारे जो सॉरी plesk का आईपी एड्रेस था उस आईपी एड्रेस को हमें कॉपी करके यहाँ पे ऐड नेम सर्वर के ऊपर क्लिक करेंगे, एन एस वन के ऊपर क्लिक करते हैं, आईपी एड्रेस डाल के सेव कर देंगे। फ्रेंड्स हमारा एन एस वन तो सेव हो गया, अब हमें यहाँ पे एन एस टू को भी सेव करना है, तो मैं यहाँ पे एन एस टू डाल के आईपी एड्रेस डाल के सेव कर देता हूँ। तो यह भी मेरा यहाँ पे सक्सेसफुली सेव हो चुका है। अब फ्रेंड्स मैं यहाँ पे सर्च के ऊपर क्लिक करता हूँ स्टैंडर्ड नेम सर्वर पे जाके, तो फ्रेंड्स ये आप देख सकते हो मेरे नीचे दोनों नेम सर्वर आ गए, एन एस वन भी आ गया और एन एस टू भी आ गया। अब फ्रेंड्स आप सोच रहे हो कि मेरे को कैसे पता मेरा एन एस वन है कि एन एस टू, तो फ्रेंड्स आप अपने plesk की सेटिंग में जाके डी एन एस सेटिंग में जाके देख सकते हो आपको एन एस वन यूज़ करना है कि क्या यूज़ करना है, वो आपको वहाँ पे मिल जाएगा। मेरे को पता था एन एस वन, तो मैंने यहाँ पे एन एस वन यूज़ कर लिया। अब फ्रेंड्स मैं यहाँ पे कस्टम डी एन एस के ऊपर जाता हूँ और यहाँ पे मेरा जो एन एस वन और N S two name server था वो नेम सर्वर मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। N S one dot Guruji fashion dot com ये मैंने डाल दिया और अब N S two dot Guruji fashion dot com यह भी मैं यहाँ पे डाल के राइट के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स ये आप देख सकते हो यहाँ पे मेरा जो कस्टम डीएनएस है वो भी सेव हो गया। फ्रेंड्स ये वैसे तो 48 आवर्स लेता है, बट फ्रेंड्स इसने मेरे केस के अंदर कुछ मिनट्स ही लिए। मैंने यहाँ पे वीडियो को कहीं पे भी कट नहीं करा है। अगर आपकी डीएनएस सेटिंग प्रॉपरली सेट हो जाती है, आईपी एड्रेस वगैरह कस्टम डीएनएस आप सही तरीके से सेट कर देते हो, तो फ्रेंड्स ये आपके यहाँ पे या तो कुछ मिनट लेगा या फिर 2-3 घंटे लेगा, बस आपका यहाँ पे सक्सेसफुली domain है जो पॉइंट हो जाएगा आपके plesk के साथ। अब फ्रेंड्स ये मेरा domain पॉइंट हो चुका है, आप देख सकते हो। जैसे मैंने domain को ओपन करा तो यहाँ पे मेरे लॉगिन टू plesk का ऑप्शन आ गया, भाई आपका plesk के ऊपर domain है। अब मैं यहाँ पे मेरे आरडीपी के अंदर आ जाता हूँ और यहाँ पे मैं यहाँ पे plesk को ओपन करता हूँ। और फ्रेंड्स आप देख सकते हो अगर आपको और भी कंफर्म करना है कि अगर आपकी website का प्रीव्यू क्या आ रहा है तो आप यहाँ पे क्लिक कर लीजिए और यहाँ पे आपको website का प्रीव्यू दिख जाएगा। और अगर कंफर्मेशन और भी ज़्यादा चाहते हो तो ओपन इन न्यू टैब पे क्लिक करिए और अपने domain को प्रोसीड कर दीजिए। तो फ्रेंड्स आपके सामने यहाँ पे भी एक प्रीव्यू आ जाएगा कि अभी आपकी website का प्रीव्यू ये है। अब फ्रेंड्स हमारा domain इंस्टॉल domain सेटअप भी हो गया और plesk इंस्टॉल भी हो गया। अब मैं आपको बताता हूँ website को यहाँ पे अपलोड करना। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पे फाइल्स के ऊपर जाता हूँ, एच टी टी पी डॉक्स के फोल्डर के अंदर जाता हूँ। फ्रेंड्स plesk के अंदर आपकी website हमेशा एच टी टी पी डॉक्स के अंदर ही अपलोड होगी। तो यहाँ पे जो बाय डिफ़ॉल्ट पहले से जो भी फाइलें आती हैं उन सारी फाइलों को मैं यहाँ पे सिलेक्ट ऑल करके रिमूव कर देता हूँ। फ्रेंड्स plesk की एक कमी है कि इसके अंदर ट्रैश का फोल्डर कहीं पे नहीं आता, इसमें रिसाइकल बिन नाम की कोई भी चीज़ नहीं है। तो अगर आप कुछ भी फाइल डिलीट करो तो थोड़ा ध्यान से डिलीट करो, पहले उसका बैकअप बना के फिर ही डिलीट करो। अब फ्रेंड्स ये मेरी यहाँ पे सक्सेसफुली डिलीट हो गई है। अब मैं जो मेरी website के कोड है जो मैंने बना रखी है, यहाँ पे एक टेम्पलेट बना रखी है मैंने, उस टेम्पलेट को मैं यहाँ पे अपलोड करता हूँ। तो मैं यहाँ पे अपलोड के ऊपर जाता हूँ और यहाँ पे ये मैंने स्कूल website का एक टेम्पलेट मैंने रेडी कर रखी है। फ्रेंड्स काफ़ी अच्छी टेम्पलेट, अगर आप भी इसको परचेज़ करना चाहते हो तो मैंने डाउनलोडिंग की इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ पे क्लिक करके आप इसको परचेज़ करके डाउनलोड कर लीजिए। फ्रेंड्स फुल्ली एडवांस ये है, स्कूल की website है और पूरे एडमिन पैनल के साथ पूरी वर्डप्रेस की जैसे चलेगी बट डॉट नेट के ऊपर। तो ये फ्रेंड्स मैंने इसको एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ। फ्रेंड्स एक्सट्रैक्ट करने के बाद ये मेरे सामने फोल्डर आ जाएगा। तो मैं मेरी सारी फाइलों को यहाँ पे सिलेक्ट ऑल करके मूव के ऊपर क्लिक करता हूँ और सबको एच टी टी पी डॉक्स के फोल्डर के अंदर मूव कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स ये आप देख सकते हो मेरी सारी फाइलें सक्सेसफुली मूव हो चुकी है। अब ये मैं यहाँ पे direct H T P H T T P docs के फोल्डर के ऊपर आता हूँ और यहाँ पे मेरी सारी फाइल्स आ चुकी है। अब मैं ओनली फॉर मेरे जो domain है उसको नॉर्मली से रिफ्रेश करता हूँ। फ्रेंड्स रिफ्रेश करने के बाद आप देख सकते हो मेरी website यहाँ पे आ चुकी है। जो भी मैंने कोड लिख रखे थे वो सारे कोड आ रहे हैं। फ्रेंड्स अभी सारी website मेरी आपको ब्लैंक दिखेगी, कुछ भी नहीं दिखेगा इसके अंदर क्योंकि पूरी खाली है, क्योंकि मैंने डेटाबेस को सेट नहीं करा है। अब मैं यहाँ पे जाता हूँ इसकी वेब डॉट कॉन्फिग फाइल के अंदर और यहाँ पे फ्रेंड्स डेटाबेस मेरे पास पहले से सेव है, पहले से मेरे किसी और सर्वर पे डेटाबेस चल रहा है जहाँ पे मेरा सारा डेटा सेव है, तो मैं यहाँ पे उसी डेटाबेस को यूज़ कर लेता हूँ। अब यहाँ पे मैं सबसे पहले कमेंटेड कोड के जो हैं उनको हटाता हूँ और यहाँ पे मैं मेरा आईपी एड्रेस डाल देता हूँ। फ्रेंड्स मेरा जो पासवर्ड वगैरह यूज़र नेम है डेटाबेस का वो सब सेम है, ओनली फॉर आईपी एड्रेस का डिफरेंस है। तो मैं यहाँ पे मेरे अदर सर्वर का आईपी एड्रेस डाल के अप्लाई पे क्लिक कर देता हूँ या फिर ओके के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। फ्रेंड्स ये मेरी सक्सेसफुली आप देख सकते हो वेब कॉन्फिग की फाइल सेव हो चुकी है। अब मैं यहाँ पे मेरे domain के ऊपर जाके अगेन इसको रिफ्रेश करता हूँ। फ्रेंड्स अब अगर मेरा यहाँ पे सारा डेटा आ जाता है तो इसका मतलब है मेरी website सक्सेसफुली host भी हो गई है और डेटाबेस से कनेक्ट भी हो गई है। अब ये मैंने यहाँ पे रिफ्रेश करा। फ्रेंड्स रिफ्रेश करने के बाद आप देख सकते हो मेरी website अब भरी भरी सी आ रही है, नीचे सारा डेटा आ रहा है, सारा टेक्स्ट आ रहा है, जो भी मैंने मेरे डेटाबेस के अंदर सेव है वो सारी डिटेल यहाँ पे आ रही है। अब मैं इसको, अब फ्रेंड्स कई बार क्या होता है कि आप देखते हो यार ये तो ओनली आरडीपी में चल रहा है, तो फ्रेंड्स मैं इसको आरडीपी से बाहर निकाल के मेरे जो खुद का पर्सनल सिस्टम है उसके अंदर मैं इसको गुरुजी फैशन डॉट कॉम मेरे domain को ओपन करता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो वहाँ पे भी मेरी website लोड हो रही है और सारा डेटा भी लोड हो रहा है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप अपनी website को plesk के अंदर डाल सकते हो, plesk को चला सकते हो, plesk को आप इस तरीके से इंस्टॉल कर सकते हो। और आपको अगर डीएनएस सेटिंग करना है तो फ्रेंड्स आपको कहीं पे भी iis वगैरह में चेंजिंग की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि plesk के बहुत ज़्यादा खुद में एडवांस हो चुका है। प्लस वहाँ पे add domain के ऊपर क्लिक करके आप अपना खुद का डीएनएस जहाँ से भी domain लिया वहाँ पे लगा दीजिए, आपका सक्सेसफुली domain भी हो जाएगा और plesk भी चल जाएगा। Thank you friends.